सिर्फ दो ऐसी चीज़ें आपको एडेनियम के पीछे करनी होगी जिसकी वजह से मानसून की सीज़न में आपके एडेनियम्स नहीं गलेंगे। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, मैं हूं एमजे। फ्रेंड्स, बारिश तो हमारे यहाँ बहुत ही ज़्यादा हो चुकी है, ज़बरदस्त बारिश हो चुकी है ये पिछले 10-15 दिन में। और ये 10-15 दिन में फ्रेंड्स हमारे जो एडेनियम्स हैं ये टोटली आउटसाइड हैं, यानी कि मैंने एक भी एडेनियम को घर के अंदर नहीं लिया या तो ऐसे लोकेशन में मैंने शिफ्ट नहीं किया जहाँ पे बारिश नहीं गिरती हो। फुल बारिश में, पूरे पूरे दिन की बारिश में फ्रेंड्स मेरे एडेनियम बाहर ही है। और अभी मैं सबसे पहले आपको मेरे एडेनियम की कंडीशन शेयर करवा दूंगा कि किस हिसाब से अभी मेरे एडेनियम ग्रो हो रहे हैं। तो जैसे कि देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये हमारा सबसे पुराना वाला एडेनियम है और सबसे बड़ा वाला एडेनियम है। और ये एडेनियम की हेल्थ देखिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इसके ऊपर उल्टा सीड पॉट्स रेडी हो रहे हैं। नीचे जाएंगे तो यहाँ पे हम कोडेक्स एरिया इसका चेक करेंगे तो कोडेक्स एरिया के पास से भी फ्रेंड्स ये जो एडेनियम्स ये हेल्दी है। ये सारे हमारे छोटे छोटे एडेनियम्स हैं जो हमने ग्रो किए थे, ये सारे एडेनियम्स अभी हेल्दी कंडीशन में है। ये एडेनियम्स गिर गया था, जैसे कि देख रहे हैं ये टोटली फट गया था, तो इसके अंदर से सारा मीडिया बाहर निकल गया था, तो इसलिए फ्रेंड्स मैंने ऐसे ही उसको ओपन रख लिया। ये जो देख रहे हैं बिना मीडिया के ये प्लांट अभी ग्रो हो रहा है, तो उसका भी मैं एक आपको बताऊंगा कि क्या रीज़न है। तो ऐसी कंडीशंस में भी फ्रेंड्स मेरे एडेनियम सर्वाइव कर रहे हैं। अगर यहाँ पे हम देखेंगे, यहाँ पे भी बहुत सारे छोटे छोटे एडेनियम्स हैं, देख रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे तो कुछ एडेनियम्स हमारे सिंडर में है, कुछ एडेनियम्स हमारे सैंड में है। तो ये सारे एडेनियम्स क्यों सर्वाइव कर रहे हैं इतनी तेज़ बारिश में, मेरे एक भी एडेनियम्स गला नहीं है, तो वो मैं आपको सीक्रेट में आपके साथ आज शेयर करूंगा। और दूसरी चीज़ फ्रेंड्स, मैंने ये एडेनियम आपको बताया था कि ये एडेनियम ओपन में है और ये एडेनियम के ऊपर नई ग्रोथ भी आपको देखने को मिल जाती है। ये जो देख रहे हैं यहाँ पे और ओपन में है, बारिश का पानी कंटिन्यूस इसके अंदर जाने की वजह से ये प्लांट को पानी की कमी नहीं हुई। यानी कि कंटिन्यूस अगर मैंने ये प्लांट को बारिश में रखा है तो बिना मीडिया के भी ये प्लांट ग्रोथ पकड़ लेता है। तो एडेनियम को सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आप समझ गए होंगे कि क्या है। एडेनियम को सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि उसको सॉगी सॉइल पसंद नहीं होती, यानी कि चिकनी मिट्टी उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं होती। चिकनी मिट्टी जो भी सॉइल होती है, अगर आप गार्डन सॉइल यूज़ करते हो, खेत वाली मिट्टी यूज़ करते हो, तो ऐसी मिट्टी वाली जो सॉइल रहती है वो मिट्टी वाली सॉइल बारिश की सीज़न में चिकनी हो जाती है और वो चिकनी सॉइल एडेनियम्स के कोडेक्स एरिया को वो डैमेज कर सकती है, उसको गला सकती है। तो इसीलिए कभी भी जब भी आप एडेनियम ग्रो करते हो तो कभी भी सॉइल यूज़ मत करिए। तो कौन सा मीडिया यूज़ करना है, मैं आपको सिर्फ दो मीडिया ऐसा रिकमेंड करूंगा जो मैंने यूज़ किया है और सक्सेसफुली मेरे एडेनियम ये मीडिया के अंदर ग्रो हो रहे हैं, और वो मीडिया है सैंड मीडिया और सिंडर मीडिया। मेरे सैंड और सिंडर मीडिया में दोनों एडेनियम सक्सेसफुली ग्रो हो रहे हैं और सारे एडेनियम्स मैंने बाहर रखे हैं।
यहाँ पे मैं फ्रेंड्स एक दूसरी चीज़ भी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ और वो ये है, जैसे कि देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये वाले एडेनियम्स अगर आप देखेंगे, ये एडेनियम्स फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे एक छोटे बॉन्साई टाइप के पॉट के अंदर फ्रेंड्स मैंने लगाया है और इसकी ग्रोथ देखिए, इसकी ग्रोथ भी ज़बरदस्त हो रही है। ये एडेनियम को फ्रेंड्स मैंने अबाउट समर सीजन में ट्रिम किया था और अभी जैसे कि देख रहे हैं इसकी ग्रोथ अच्छी हो रही है। रूट सिस्टम जैसे कि देख रहे हैं, अभी इसके रूट्स पे काम करने की ज़रूरत है, लेकिन अभी बारिश की सीज़न में ये चीज़ मैं नहीं करूँगा। मेरे यहाँ बारिश रुक जाएगी, उसके बाद मैं रूट्स की ट्रिमिंग कर दूंगा और मैं इसके रूट्स को कुछ ये हिसाब से शेप देने की कोशिश करूंगा। जैसे कि देख रहे हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे इसके रूट्स देखिए, कुछ ये हिसाब से फ्रेंड्स मैं रूट ट्रेनिंग का काम कर रहा हूँ ये एडेनियम पे। लेकिन एक चीज़ आप नोटिस करिए, ये एडेनियम में ये जो कंटेनर है, ये कंटेनर आधा ऊपर खाली है। यहाँ पे भी अगर आप देखोगे ये कंटेनर भी आधा ऊपर खाली है। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न ये है फ्रेंड्स कि जितना ज़्यादा मीडिया रहेगा प्लांट के मरने का खतरा भी उतना ज़्यादा रहेगा। मेरे जो बिना मीडिया के एडेनियम का बताने का रीज़न यही था फ्रेंड्स कि ये जो बिना मीडिया का एडेनियम है उसके अंदर मीडिया बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन ये प्लांट के मरने का खतरा बिल्कुल नहीं है। भले इसके ऊपर जो कोडेक्स एरिया है ये थोड़ा सा मॉइस्ट हो चुका है, लेकिन ये गलेगा नहीं क्योंकि इसके अंदर आसपास पानी ज़्यादा मौजूद नहीं है, ज़्यादा चिकनापन मौजूद नहीं है। एयर सर्कुलेशन की मूवमेंट बहुत अच्छी हो रही है, जिसकी वजह से ये बिल्कुल भी नहीं गलेगा। तो जितना ज़्यादा आप मीडिया रखोगे, अगर आप अपने एडेनियम को बहुत ही अंदर से दबा दोगे, ये जो रूट सिस्टम है, रूट सिस्टम से ऊपर फ्रेंड्स मैंने मीडिया को डाल दिया, तो बाद में आपके जो एडेनियम के गलने के पूरे पूरे चांसेस रहते हैं। तो ये चीज़ का ध्यान रखिए कि एडेनियम को बहुत ही अंदर से हमें दबा के लगाना नहीं है। बहुत सारे लोग एडेनियम को लगाने में यही गलती कर देते हैं। मैं आपको दूसरे प्लांट्स भी मेरे दिखा देता हूँ। ये जैसे कि ये जो एडेनियम आप देख रहे हो, ये वाला एडेनियम आप देख लीजिए, इसका भी देखिए फ्रेंड्स, इसका भी जो कॉडेक्स एरिया है वो बाहर से है। अगर फ्रेंड्स मैंने ये एडेनियम को यहाँ तक अंदर मिट्टी में दबा दिया तो बाद में ये एडेनियम के भी गलने के चांसेस पूरे रहते हैं। मैं आपको ये वाला एडेनियम भी दिखा देता हूँ, जैसे कि इसका कोडेक्स देखिए कितना ज़बरदस्त कोडेक्स है इसका। अगर फ्रेंड्स मैंने ये एडेनियम को यहाँ तक फ्रेंड्स मैंने लगा दिया, दबा दिया मिट्टी के अंदर या तो सैंड के अंदर या तो सिंडर के अंदर, तो बाद में उसके गलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये चीज़ आपको पहली समझनी होगी कि एडेनियम को ज़्यादा हमें सैंड के अंदर दबा के नहीं रखना है, या तो सिंडर या तो कोई भी मीडिया आप लेते हो पूरा अंदर दबा के नहीं रखना है। कोडेक्स एरिया को जितना हो सके फ्रेंड्स ऊपर से रखिए, ज़्यादा अगर आप नीचे सैंड के अंदर उसको दबा के रखोगे तो बाद में इसके गलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो ये जो पहली चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है, एडेनियम को बारिश की सीज़न में अगर आप लगाते हो या तो बारिश की सीज़न में अगर आपके एडेनियम बाहर रहते हो तो ये चीज़ आपको कर लेनी है। अगर आपके एडेनियम के कोडेक्स अंदर से है तो बाद में उसको बाहर से ले लीजिए। तो सबसे पहला काम आपको ये करना है। अब दूसरा जो इम्पोर्टेंट काम आपको ये मानसून की सीज़न में एडेनियम के पीछे करना होगा वो है फंगीसाइड का एप्लीकेशन करना। अब ये जो फंगीसाइड है ये केमिकल फंगीसाइड है। आप आप ट्राइकोडर्मा का भी इस्तेमाल कर सकते हो, कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। आप केमिकल फंगीसाइड का भी इस्तेमाल कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन फंगीसाइड फ्रेंड्स हमें इस्तेमाल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फंगीसाइड तो फ्रेंड्स हमें स्प्रे करना ही है, यानी कि हफ्ते में एक बार फ्रेंड्स आप अपने एडेनियम के लीव्स के ऊपर अच्छी तरह फंगीसाइड का स्प्रे करिए। लेकिन फंगीसाइड को हमें इसके जो कोडेक्स एरिया है, जो भी रूट एरिया है, वहाँ पे डायरेक्ट डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये जो फंगीसाइड है फ्रेंड्स, केमिकल फंगीसाइड आपको हफ्ते में एक बार या तो दस दिन में एक बार डालना है अगर आपके यहाँ बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है। जैसे कि फ्रेंड्स मेरे यहाँ हो रही है, मेरे यहाँ लगातार पंद्रह दिन से बहुत ही ज़्यादा तेज़ बारिश हो रही है और मुझे कोई भी प्लांट के अंदर पानी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती, इतनी ज़्यादा बारिश हो जाती है। तो ऐसी जब बारिश आपके यहाँ होती है तो हफ्ते हफ्ते सात दिन से सात से दस दिन के अंतर में एक बार आपको ये केमिकल फंगीसाइड अपने सिंडर के अंदर या तो सैंड के अंदर या तो कोई भी मीडिया में आपने लगाया है उसके अंदर डाल देना है। कितना डालना है, थोड़ा सा फ्रेंड्स हमें अप्लाई करना है। फॉर एग्जाम्पल फ्रेंड्स हमने थोड़ा सा पानी लेना है, ज़्यादा पानी नहीं लेना है। ये जो देख रहे हैं फ्रेंड्स, मैंने थोड़ा सा अबाउट सौ एम एल, ढाई सौ एम एल जितना हमें पानी लेना है और उसके अंदर थोड़ा सा फंगीसाइड डाल देना है। ये जो देख रहे हैं इतना फंगीसाइड काफ़ी रहेगा और मिक्स कर लीजिए। और अब ध्यान से देखिए फ्रेंड्स, एडेनियम को कहाँ पे हमें ये फंगीसाइड वाला पानी देना है। जो भी उसका जो कोडेक्स एरिया है उसके कोडेक्स एरिया के सराउंडिंग में फ्रेंड्स हमें इसको ये पानी देना है, यानी कि चारों दिशाओं से फ्रेंड्स हमें ये पानी इसको प्रोवाइड करना है। तो इस तरह से फ्रेंड्स ये फंग, ये जो फंगीसाइड वाला पानी है मैंने ये एडेनियम में डाला है और यहाँ पे भी फ्रेंड्स सेम तरीके से मैं इसको प्रोवाइड करूँगा। और जो एडेनियम फ्रेंड्स हमने ओपन रखा था उसके ऊपर भी मैं डाल देता हूँ, तो कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। तो जैसे कि देख रहे हैं इसके ऊपर भी मैंने डाल दिया। तो इस तरह से फ्रेंड्स अगर आप फंगीसाइड का पानी हफ्ते या तो दस दिन में एक बार आप अपने एडेनियम के जो कोडेक्स एरिया है वहाँ पे अगर आप अप्लाई करोगे तो बाद में बहुत ही ज़्यादा तेज़ बारिश में भी आपके एडेनियम नहीं गलेंगे और बहुत ही अच्छी ग्रोथ करेंगे। जैसे कि देख रहे हैं पत्ते वगैरह बहुत ही अच्छे निकल रहे हैं और रूट्स भी उसके डैमेज नहीं होंगे। तो ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा करनी ज़रूरी है एडेनियम में मानसून की सीज़न में अगर आपके यहाँ बहुत ही ज़्यादा तेज़ बारिश आ रही हो। फिर भी अगर आपको किसी भी टाइप का कंफ्यूजन हुआ ये टॉपिक से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं आपको रिप्लाई दूंगा। टिल then के लिए थैंक यू फ्रेंड्स और हैप्पी मानसून्स।